आज से 200 साल पहले रेलवे लाइन की खोज हुई थी और उस समय कोई और भैता ट्रांस्पोर्ट ना होने की वज़य से सभी देश इस टेकनोलोजी को अपनाने लगे और तेजी से रेलवे ट्रेक्स को बिछाए गए रेलवे ट्रेक्स को बिछाते समय इस बात का ध्यान रखा जाता था कि जिस जगह रेलवे ट्रेक्स डाला जा रहा है वह जगह प्लेन हो ताकि ट्रेन आसानी से वहां से गुजर सके लेकिन कुछ जगह ऐसी थी जहां पर रेलवे ट्रेक्स को बिछाना किसी चैलेंज से कम नह जाएंगे फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल जिग्यान में नंबर फाइक दुनिया का हाई स्लोप वाला रेलवे ट्रैक स्वीजे लैंड में है जो वहां के छोटे गाउं अल्पनाज जो कि 464 मीटर उचा है वहां से शुरू होकर पाउंड प्लेटर्स तक जाता है इसकी हाईड 2128 मीटर है ये ट्रेन 1600 मीटर की हाईड तिर्फ 4.6 किलोमेटर के ट्रैक में कम्पलीट करती है नॉर्मल ट्रेन में कोई ग्रिप नहीं होती जिस वज़े से वह इस ट्रैक पर स्लिप हो सकती है लेकिन इस ट्रेन में गेर लगाए गए है ताकि चड़ते और उत सार्टे समय स्लिप ना हो सके 1889 में बनी ये ट्रेन पहले स्टीम इंजन से चलती थी लेकिन 1937 के बाद इसमें इलेक्रिक इंजन लगा दिया गया नमबर 4 द्यूजलैंड में गिस्बॉन नाम का एक सेर है इसमें एक एरपोर्ट के रन्वे के बीद से रेलवे ट्रैक निकलता है यहां का कंट्रोल टावर रेलवे टावर से कॉन्टैक्ट में रहता है यहां पर अगर कोई प्लैन लेंडिंग के लिए रेडी होता है तो ट्र इस बॉन में एरपोर्ट के लिए इससे अच्छी जगा कोई और नहीं थी नमबर 3 स्विजर लैंड जहां पर काफी बर्क गिर्टी है वहां पर रेलवे ट्रैक बिछाना काफी चलेंजिंग था 5,270 फीट की मुचाई पर जर्मेट नाम के एक छोटे सिटी से चैंट मोटे इस तक ये 291 किलोमेटर लंबा रेलवे ट्रैक बिछाए गया है इस ट्रैक पर एक बार में स्रिफ एक ही ट्रेन चल सकती है जिसे ग्लेशियर एक्सप्रेस कहा जाता है उचे पहार ब्रिजेस और काफी सारी बर्फ होनी की वज़ा से ट्रेन इस ट्रैक पर काफी स्लो चलती है इसलिए ये दुनिया की सबसे स्लोईस्ट ट्रेन मानी जाती है इस सफर में ट्रेन कुल 91 टनल से होकर गुजलती है और इन में से एक टनल पुर्का टनल है जो 16 किलोमेटर लंबा है और ट्रेन एक ऐसी ब्रिट से भी होकर गुजलती है जो 450 फीट उचा है नमबर टू सुजलेंड में एक ट्रेक ऐसा भी है जो स्पैरल सेप का है वेड़क में ट्रेन को 20 मीटर ऊपर चलाना होता है लेकिन ट्रेन इंजन इतने पावरफुल नहीं होते कि वह इस उचाई को चला सके इसलिए 1903 में एक स्पैरल ब्रिच बनाया गया जिसकी मदद से इस 20 मीटर की उचाई को असानी से चला सके ऐसा स्पैरल ट्रेक दुनिया में कहीं नहीं है नमबर वन वैसे तो सभी ट्रेन ट्रेक के ऊपर चलती है लेकिन 1970 में जापान में बनी इस ट्रेक के नीचे ट्रेन चलती है यह रेलवे नेटवर्क दो एरिया को कनेक्ट करता है इ आपको यह वीडियो भी बेहत पसंद आई होगी ऐसी और वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें